Welcome to Shalini's kitchen. आज हम बनाने वाले हैं चटपटी स्वादिष्ट aloo ki sukhi sabzi, जो आप मसाले डोसे के साथ या समोसा में यूज़ कर सकते हैं। यह स्नैक्स के लिए बनाई जाती है। इसे रोटी के साथ भी आप खा सकते हैं या पैटीज़ में भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर आलू को बॉईल करके इसके छिलके हटाए हैं और यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज बारीक कट करके लिए हैं, करी पत्ता, दो हरी मिर्च, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और अदरक की पेस्ट, धनिया पत्ती। और फिर यहाँ पर हमने मसालों में लिया है नमक स्वादानुसार, आधा चम्मच हींग, एक चम्मच जीरा, खड़ा जीरा है, और यहाँ पर आधा चम्मच राई, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और यहाँ पर आमचूर पाउडर आधी चम्मच और चाट मसाला आधा चम्मच लिया है। अभी सबसे पहले हम आलू को उबालकर फिर उसके छिलके हटाएंगे और इसे इस तरह से बारीक कट कर लेंगे। तो आप चाहे तो इसे मैश करके भी ले सकते हैं। तो बस इसी तरह से हम इसे कट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर अभी आलू कट करके रेडी हो गया है। अब हम यहाँ पर दो चम्मच तेल लेंगे। आप चाहे तो इसकी जगह पे बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कढ़ाई गरम हो गई है, उसमें तेल भी हमने गरम किया है और इसमें अभी राई डालेंगे। राई चटकने के बाद फिर हम इसमें हींग ऐड करेंगे और फिर हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। यहाँ पर प्याज को बारीक कट करके लिया था, इसे हम इसमें डालकर अच्छी तरह से भून लेंगे। जब प्याज का कलर चेंज हो जाएगा तो फिर हम इसमें नमक डालेंगे। नमक स्वादानुसार इसमें ऐड करना है और फिर अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसमें कड़ी पत्ता डालेंगे और फिर इसे भून लेंगे। तो इस स्टेज पे आप चना दाल भिगोकर उसे भी डाल सकते हैं। यहाँ पर अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट डालेंगे और फिर इसे भी मिक्स करेंगे। आप जितना तीखा पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग इसमें मिर्च डालिएगा। आप चाहे तो इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए तेल साइड से जब छूटेगा तो फिर हम इस स्टेज में इसमें आमचूर पाउडर, हल्दी पाउडर और चाट मसाला ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। तो ये देखिए अच्छी तरह से हमने इसे मिक्स किया है। अब हम इसी स्टेज में इसमें डालेंगे आलू और फिर आलू को इन मसालों में मिक्स करेंगे। तो लो फ्लेम पर हम इसे मिक्स करेंगे।
इसी तरह से हम लो फ्लेम पर इसे चलाते रहेंगे। आप चाहे तो कढ़ाई लोहे की हो तो और भी टेस्टी सब्जी बनती है। इसमें आप कसूरी मेथी को डाल सकते हैं और चटपटा बनाने के लिए इसमें काला नमक आप इस ऐड कर सकते हैं। तो यह बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है। इसकी खुशबू इतनी अच्छी आ रही है। यहाँ पर मैंने धनिया पत्ता बारीक कट करके लिया है, जो इसमें मैं इस तरह से इसमें ऐड करूँगी। बहुत सारा धनिया पत्ता इसमें डालना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। यह सब्जी बहुत ही जल्दी बनती है और बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में देने के लिए भी बहुत ही आसान सब्जी है। ये देखिए, अभी हम इसे सर्व कर सकते हैं। यदि आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं और आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिएगा। देखिए, इस तरह से यह आलू की सब्ज़ी हम पैटिस में भी डालकर एक बढ़िया सा स्नैक्स बना सकते हैं। बहुत सारे स्नैक्स में यह सूखी आलू की सब्ज़ी यूज़ कर सकते।